हम सब ने ये तो सुना है कि समय काफी बलवान होता है और केवल सुना ही नहीं है, एक्सपीजिन्स भी किया है तो आज हम जानते हैं नियुमलोजी के हिसाब से कौन सी घड़ी हमें पहननी चाहिए, कौन सी रंग का पहनना चाहिए रोज अगर उस रंग की नहीं भी पहन सके तो कौन सा वो दिन है जिसे हम वो रंग की घड़ी पहने जिससे की हमारा जो लग फाक्टर है वो इंक्रीज हो सके नमस्ते मैं हूँ श्रेदा सुरेइका और आप सब देख रहे हैं अगर रॉप हो आज की इस वीडियो में मैं एक काफी डिफरेंट टॉपिक को कवर करने वाली हूँ जिससे मैं कहूंगी की वाच नियुमेरलोजी मैंने काफी सारे वीडियो बनाए हैं फॉर नंबर्स अलग अलग चीजों को कवर किया है परन्तु जो वाच है हमारे लाइफ के काफी इंपोर्टन पार्ट को रिप्रेजेंट करता है जाता तर लोग घड़ी पहिनते हैं हमारा जो पहला घड़ी होता है हमारे माता पिता हमें गिफ्ट करते हैं या हमारे ले के आते हैं जैसे जैसे हम बड़े होते हैं हम खुद से अपनी पसंद से खरीदे हैं जो और बड़ । तो तुरव है reicht काफी च पना है जिसके मेरें बताया है कि भाग्यां को हम कैसे करते हैं आज पर आपको बहुत संख्शिक्त रूप में बता रहे हूँ जो आपका जो डिट उपडत है, जब आप उसे पूरा टोटल करते हो, You know, डेट, मंत, इयर, सब को टोटल करते हो, उसे सिंगल डिजिट पर लेके आते हो, वो आपका भाग्यांक होता है, गड़ी के बारे में जानने के लिए, वाच के बारे में जानने के लिए, हमें हमारे भाग्यांग कर जाना बहुत जरूरी है तो चलिए अब हम बात करते हैं एक से नौ नंबर के बारे में छोटा सा भीडियो बनाऊंगी शाधा आप लोगों का समय नहीं लूगी तो चलिए अब हम बात करते हैं नमबर वान के बादे में अगर आपका भाग्यांक नमबर वान है तो सुर्य का तेज है लीडर्शिप है करी न करी थोड़े से इगोस्टिक हो जाते हो जिसके कहां कईवा प्रॉब्लम में आ जाते हो तो उसके लिए आपके लिए क्या मून की तरो हो शीतल हो शान्थ हो सेंसिटिव हो इमोशनल हो सिल्व कलर का वाच पहनिए जैसा मैंने का रोज नहीं पहन सकते हो अटलीस मंडेज को पहनने की कोशिश कीजिए अगें अगर तीन है आपका भाग्यांक तो यह है गुरू का नमबर अगें गोल्डन कलर और आ आप नमबर चार अगर आपका भाग्यांक है जो है राहू का नमबर तो इस में आप स्टील ग्रे कालर का पहनिए वेंज़री को पहनिए काफी अच्छा रहेगा आपके लिए नमबर 5 है अगर आपका भाग्यांक तो आप गोल्डन या सिल्व दोनों प्रेंसी कोई सा भी सकते हो रोज नहीं पहन पाऊगे तो बुद्वार के दिन पहने आपके लिए अच्छा रहेगा नंबर 6 अगर है शुक्र का नंबर तब आप सिल्वर कलर का घड़ी पहने और फ्राइडी का दिन आपके लिए काफी अच्छा रहने वाला है पॉर नंबर 7 जो है केतु का नंबर बोल्डन कलर अगें वेदेंस्जेश बुट फूर यू नंबर 8 शानी का नंबर आपके लिए ब्लू और ब्लाक कलर दोनों काफी अच्छा रहेगा और साटरदेश के दिन जरूर पहनिए नंबर 9 जो है मंगल का कलर है आप यू जो कॉपर कलर होता है रोस गोल्ड कलर होता है उस कलर का घड़ी पहनिए टूस्डेश को पहनिए साटरदेश को पहनिए यह आपके लग फाक्टर को इन्हांस करने का एक तरीका है ओविसी देरा मैनी अधर रेमिडी अपने जीवन में इसे यूस करें और अपना जीवन खुद से बहतर बनाएं I hope you will find this video useful इसके जो information है आप अपने जीवन में यूस करोगे हमें कॉमें जरूर बतायेगा कि if you are going to follow this इसे शेयर कीजे हमें 10K subscribers तक जल्दी पहुँचना है you know it is our target now क्योंकि आप हमारी family हो you have been supporting us in all this journey support us further so that we can do you know it motivates us to do even better and better and better so support us in our journey I will keep bringing you new knowledge new videos and so that all of us can grow together I hope you like my video subscribe to our channel and yes more than anything else keep blessing us it means a lot to us thank you so much for watching our video you